यहाँ पे हमको दिया गया है कि Anil मेडिसिन खरीदता है रुपीज four hundred seventy eight point three five की और केमिस्ट को एक फाइव हंड्रेड रुपीज का नोट देता है। तो यहाँ पे हमें फाइंड आउट करना है कि केमिस्ट Anil को कितने रुपए रिटर्न करेगा। तो देखिए यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूं मनी गिवन टू केमिस्ट, ठीक है, मनी गिवन टू केमिस्ट कि Anil ने केमिस्ट को कितना अमाउंट दिया, तो उसने फाइव हंड्रेड रुपीज का एक नोट दिया था। तो यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूं रुपीज फाइव हंड्रेड। अभी यहाँ पे जो मेडिसिन हैं उनकी कॉस्ट राइट कर लेते हैं। तो यहाँ पे राइट कर लूंगा मैं कॉस्ट ऑफ मेडिसिन, ठीक है। तो मेडिसिन की कॉस्ट कितनी थी यहाँ पे, ये थी रुपीज four hundred seventy eight point three five. अभी मुझे क्या फाइंड आउट करना है यहाँ पे कि जो केमिस्ट है उसको कितना अमाउंट रिटर्न करेगा। तो यहाँ पे राइट करेंगे money return by chemist, return return by chemist, ठीक है। तो केमिस्ट उसको कितना अमाउंट रिटर्न करेगा, इसके लिए हम क्या करेंगे 500 में से माइनस कर लेंगे 478.35 को। तो इसको लाइक decimals में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, पॉइंट के बाद उतनी ही जीरोस लिख देंगे यहाँ पे जितने यहाँ पे दूसरे वाले में पॉइंट के बाद डिजिट्स हैं। तो एक दो, क्योंकि जीरोस लगाने के बाद ना इस 500 पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे माइनस कर लेंगे इसको, तो 10 में से 5 गया तो 5, 9 में से 3 गया तो 6.9 में से 8 गया तो 1, 9 में से 7 गया 2, तो यहाँ पे आ जाएगा 0। तो केमिस्ट उसको rupees twenty one point six five return करेगा।